हेलो मेरे प्यारे बच्चों, नमस्कार। मेरा नाम ए शिवरंजनी, जगदेवपुर मॉडल स्कूल में मैं हिंदी अध्यापिका हूँ। आज हम आठवीं कक्षा के सातवीं पाठ Thyoharonka ka Desh के बारे में जानकारी लेंगे। बच्चों, अभी अपनी पाठ्यपुस्तक निकालकर Thyoharonka ka Desh के पाठ देख लीजिए। देखिए ना, यहाँ अपने Thyoharonka ka Desh के पाठ के नीचे, चित्र के नीचे तीन प्रश्न भी दिया है। देखो, पहला प्रश्न क्या है? चित्र में क्या-क्या दिखाई दे रहा है। पहला प्रश्न, चित्र में क्या-क्या दिखाई दे रहा है। देखो एक बार चित्र में अपने को मस्जिद दिखा रहा है और गिरजाघर है, मंदिर है, घर है, गाय है, आद-, आदमी है और बच्चे है, औरत भी है। अभी बच्चों, अभी द्वितीय प्रश्न देखो, वे एक दूसरे से क्या कर रहे होंगे? क्या कर रहे हैं चित्र में देखो। मस्जिद के सामने दो जने ने अलई बलई कर रहा है, ईद के शुभकामनाएँ बोल रहा है और गिरजाघर के सामने सेंटा ने तोहफा दे रहा है, बच्चों को तोहफा दे रहा है। तोहफा का अर्थ क्या है बच्चों? गिफ्ट। और तोहफा को दो पर्यायवाची शब्द भी है, एक भेंट कहते हैं और एक उपहार कहते हैं। और गिरजाघर को अर्थ क्या है गिरजाघर का? हाँ, गिरजाघर का अर्थ चर्च कहते हैं। देखो चित्र में बच्चों नीचे क्या है? दो घर है। घर के सामने एक औरत ने रंगोली खींच रहा है। घर के सामने दो व्यक्ति भी है, उसमें एक व्यक्ति ने बाजा बजा रहा है और एक व्यक्ति ने गाय पकड़कर गाना गा रहा है। बच्चों, चित्र में के कोने में देखो, एक औरत ने हरिदास को चावल दान दे रहा है। अभी बच्चों तृतीय प्रश्न देखो, त्योहारों का हमारे जीवन में क्या महत्व है? त्योहार का अब हमारे जीवन में क्या महत्व है? क्या महत्व है?
हाँ, भारत कैसा देश है? भारत Thyoharonka ka Desh है। यह प्रत्येक धर्म की अपनी अपनी त्योहार होते हैं। संपूर्ण राष्ट्र मिलकर भी त्योहार मनाता है। Thyoharon के दिन में मंदिर जाते हैं, नए नए कपड़े भी पहनते और घर में क्या करते हैं, अलग अलग पकवान बनाते हैं, मिठाइयाँ बनाते हैं। त्योहार हमारे जीवन में संतोष लाता है। छात्र समझ में आ गए ना, हम अपने जीवन में त्योहार का महत्व कैसा है। अभी छात्रों के लिए सूचनाएँ देखिए। तो अभी छात्रों के लिए सूचनाएँ के बारे में जानकारी लेंगे। पहला वाला देखो क्या है, पाठ के चित्र देखना। देखे ना आप भी। अभी चित्र देखकर कल्पना करना। कल्पना का अर्थ इमेजिनेशन कहते हैं। पाठ में चित्र में क्या क्या है, उन लोग क्या कर रहा है, ये कल्पना करके बताना। अभी द्वितीय वाला देखो, पाठ पढ़ना। पहले पाठ पूरा एक बार पढ़ना, पढ़कर उसमें कुछ नया शब्द आए तो क्या करना, रेखांकित करना। रेखांकित का अर्थ क्या है, अंडरलाइन कहते हैं। और तीनवा देखो, नए शब्द आए तो क्या करना, अपने मित्रों से, अपने दोस्तों से चर्चा करना। मित्रों से, दोस्तों से एक बार चर्चा करना। और चारवा प्रश्न में देखो, नए शब्दों को अर्थ समझ में नहीं आए तो किसमें ढूंढना, शब्दकोश में ढूंढना। शब्दकोश का अर्थ क्या है? शब्दकोश का अर्थ डिक्शनरी कहते हैं। ढूंढना का अर्थ सर्च, और एक भी नाम है हिंदी का अर्थ तलाश भी कहते हैं। अभी कविता को गाने के रूप में पढ़ेंगे। मन बावन सावन आते ही हरियाली छा जाती है। राखी के दिन बहन खुशी से फूली नहीं समाती है। आज़ादी के दिवस तिरंगा घर घर पर लहराता है। वीर शहीदों की गाथा ये हमको याद दिलाता है। आता हर वर्ष दशहरा होते खेल तमाशे। दीपावली पर दीपदान फूल जड़िया कील बताशे।
भाईचारे का संदेश ले ईद मुबारक आती, मीठी मीठ खीर सिवैया सबके मन को भाती। खेल खिलौने पाते बच्चे क्रिसमस के उपहार, Thyoharonka ka Desh हमारा हमको इससे प्यार। Thyoharonka ka Desh हमारा हमको इससे प्यार। बच्चों, अभी कविता के पहले पद्यांश के बारे में चर्चा करेंगे। सुनो। मन भावन सावन आते ही हरियाली छा जाती है। राखी के दिन बहन खुशी से फूली नहीं समाती है। पद्यांश में पहला पंक्ति देखो, सावन का अर्थ क्या कहते हैं? सावन का अर्थ श्रावण मास कहते हैं। इस पद्यांश में श्रावण मास महीने के बारे में बहुत सुंदरता से वर्णन किया है और ये महीने में हरियाली भी बहुत होती है। रक्षाबंधन का त्योहार भी श्रावण मास महीने में आते हैं और ये रक्षाबंधन का त्योहार पूर्णिमा, श्रावण पूर्णिमा के दिन मनाया जाता है। ये त्योहार को भाई बहन भी त्योहार भी कहते हैं। बहन ने अपने भाई को हाथ में राखी बांधकर रक्षा का वचन लेती है और उस दिन बहन ने बहुत खुशी से रहते हैं। उनके खुशी की सीमा नहीं होती है। अपने भाई को मिठाई भी खिलाते हैं, है ना बच्चों? समझ में आ गए ना ये पद्यांश? अभी द्वितीय पद्यांश। आज़ादी के दिवस तिरंगा घर घर पर लहराता है, वीर शहीदों की गाथाएँ हमको याद दिलाता है। बच्चों, अपने को आज़ादी कब हुआ? हाँ, हमारा भारत 15 अगस्त 1947 को आज़ाद हुआ। प्रतिवर्ष, हर वर्ष 15 अगस्त के दिन स्वतंत्रता दिवस मनाया जाता है। और उस दिन क्या करते हैं? तीन रंगों का झंडा, तीन रंगों का झंडा, तिरंगा झंडा भी कहते हैं, वो भी लहराता है। उस दिन क्या करते हैं? और वीर शहीदों की गाथाएँ सुनाते हैं। स्वतंत्र दिवस के दिनों में वीर अमर वीरों ने क्या-क्या कार्य किया है उसके बारे में स्वतंत्रता दिवस दिन के दिन याद दिलाता है। है ना बच्चों, समझ में आ गए ना? अभी बच्चों, अभी तृतीय पद्यांश। आता हर वर्ष दशहरा, होते खेल तमाशे, दीपावली पर दीपदान, फूल जड़िया कील बताशे। भावार्थ सुनो। आता हर वर्ष का अर्थ भारत देश में प्रति वर्ष दशहरा का त्योहार मनाया जाता है, है ना? अभी दशहरा का त्योहार दस दिन का त्योहार है। ये त्योहार में माता दुर्गा देवी लक्ष्मी देवी को पूजा करते हैं। माता दुर्गा देवी ने राक्षस महिष को मारकर लोगों को बचाया था, इसलिए दशहरा का त्योहार मनाया जाता है उस दिन। इस दिन में बच्चे कई तमाशे के खेल खेलते हैं। अभी दीपावली का त्योहार। ये दीपावली का त्योहार अश्विन मास में अमावस्या का दिन मनाते हैं। इस दिन में शाम को दीप दान करते हैं और दीप जलाते हैं। उसी दिन दीपावली के दिन फूल जड़िया और कील बताशे जलाए जाते हैं। बच्चे बहुत खुशी से रहते हैं। उस दिन में दीपावली के त्योहार में लक्ष्मी पूजा करते हैं घर में और अलग-अलग मिठाइयाँ बनाते हैं, है ना बच्चों? अभी चतुर्थ पद्यांश सुनो। चारे का संदेश ले ईद मुबारक आती, मीठी मीठी खीर सिवैया सबके मन को भाती। रमजान मुसलमानों का त्योहार है। ये रमजान तीस दिनों का त्योहार है। तीस दिन रोजे के बाद ईद मनाई जाती है। रोजे का अर्थ उपवास। नमाज के बाद एक दूसरे को अले बले के रूप में ईद की शुभकामनाएं कहते हैं। इस दिन रमजान के दिन मीठी मीठी खीर सिवैया बनाते हैं और इसलिए ये त्योहार सबके मन भाता है। समझ में आ गए ना बच्चों? अभी पांचवा पद्यांश सुनो।
आखिरी पद्यांश सुनो बच्चों। खेल खिलौने पाते बच्चे, क्रिसमस के उपहार, Thyoharonka ka Desh हमारा, हमको इससे प्यार। भावार्थ सुनो। इसके जन्मदिन पर क्रिसमस का त्योहार मनाया जाता है। इस दिन में, क्रिसमस के दिन में तो खेल खिलौने आदि उपहार के रूप में बच्चे पाते हैं। अपने देश कैसा देश है? Thyoharonka ka Desh है। इस तरह हम विभिन्न प्रकार के त्योहार मनाते हैं। इसलिए हमारे देश बहुत प्यारा है, है ना बच्चों? अपने देश से बहुत प्यार है ना? चलो अभी सुनो बोलो के बारे में चर्चा करेंगे। छात्र, अभी कविता में किन किन त्योहारों के बारे में चर्चा हुआ है? हम्म, श्रावण मास में राखी का त्योहार, स्वतंत्रता दिवस, दशहरा, दीपावली, ईद और क्रिसमस। इस त्योहारों के अलावा और कुछ त्योहार नाम बताइए। उदाहरण उगादी, संक्रांति, होली। आप बच्चे सब लोग ने आपने अपने अपने गृह कार्य पुस्तक में दस त्योहारों का नाम लिखिए। छात्र अभी पढ़ो बिट देखिए। नीचे दिए गए वाक्यों के भाव बतलाने वाले वाक्य कविता में पहचान कर उत्तर पुस्तिका में लिखो। पहला वाला, तिरंगा झंडा वीर शहीदों की याद दिलाता है। और द्वितीय वाक्य देखिए, ईद के त्योहार में भाईचारे का संदेश होता है। छात्र, नीचे एक छोटा सा डॉक्टर बी आर अंबेडकर के बारे में अनुच्छेद दिया है और ये अनुच्छेद आप लोग ने दो बार पढ़कर नीचे तीन प्रश्न भी दिया है, सही उत्तर लिखिए आपके कक्षा कार्य पुस्तक में। और अभी लिखो बिट भी देखिए, यहाँ पे तीन प्रश्न दिया है, दो छोटा है एक सारांश है। दशहरा त्योहार के बारे में आप क्या जानते हो और द्वितीय वाले पंद्रह अगस्त के बारे में तुम क्या जानते हो। ये दो प्रश्न लिखना और सारांश भी, कविता का सारांश भी लिखना आपके कक्षा कार्य पुस्तक में।
छात्र अभी शब्द भंडार के बारे में चर्चा करेंगे। नीचे कुछ Thyoharonka का नाम दिया है, वो Thyoharonka का नामों से वाक्य प्रयोग बनाना। Thyoharonka का नाम देखिए, संक्रांति, नवरोज़, बुद्ध पूर्णिमा, ओणम, रमज़ान, बैसाखी। ये नामों से आप लोग ने क्या करना, वाक्य प्रयोग बनाना, आपके उत्तर पुस्तिका में लिखना। अभी सृजना सृजनात्मक अभिव्यक्ति के बारे में पाठ में कुछ Thyoharonka का नाम आए हैं, जैसे राखी, स्वतंत्रता दिवस, दशहरा, दीपावली, ईद और क्रिसमस। अब आपने अपने मनपसंद Thyoharonka का चित्र खींचना और उसके बारे में पांच वाक्य भी लिखना। ओके बच्चों, अभी next video class online class में मिलेंगे। नमस्कार।